नैना तुर बहरी नैना ले लड़ दियूरा अभेतो आखिर दोस्तों अमलेश नागेश का 36 गड़ी फिल्म गुरिया का ट्रेलर कब अपलोड किया जाएगा और इस फिल्म गुरिया का ट्रेलर की दिन तारीक तय हो चुका है आज की इस वीडियो में इस फिल्म का ट्रेलर कब अपलोड किया जाएगा इसका फिक्स डेट बताएंगे तो बने रहें वीडियो में बिल्कुल पूरा लास्ट तक धिलो दोस्तों मैं चुनेश्वर पटे हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन को आल पर क्लिक जरूर करें दोस्तों आप सभी लोग तो जानते ही है कि 36 गड़ में सभी लोग एक ही फिल्म का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं जिसका नाम है गुईया दोस्तों अमलेश नागेश का यह फिल्म गुईया जब से इस फिल्म का गाना ओस्टर मोशन अपलोड किया है तब से सभी लोग यही इंतजार में लगे हुए है कि इस फिल्म का ट्रेलर कब दिखाई देगा यही उमीद सभी लोग लगाए बैठे हुए है तो दोस्तों वह शुब महूत अब नस्दीक आ गया है आप सभी लोगों की इंतजार की घड़ी खत्म हुआ इस फिल्म का ट्रेलर बहुत जल्द लॉंच होने ही वाला है जिसका दिन तारीक फिक्स हो गया है लेकिन उससे पहले इस फिल्म के बारे थोड़ा बात करते हैं दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं मनीश मानिक पुरी जी और इस फिल्म का निर्माता है, मोहित कुमार साहु और इस फिल्म में मुख्य किर्दार के रूप में दिखाई दिया है, हमारे 36 गड में काफी चर्चित, कॉमेडी किंग के नाम से प्रसिध अभिनेता, अमलेश नागेश और हेमा शुकला को इस फिल् का हुआ कहानी देखने को मिलेगा, और यह फिल्म थोड़ा दर्दीला भी रहेगा, जिसे देखकर हम सभी लोग भाव विभोर हो जाएंगे, और इस फिल्म को स्वयम दोस्तों, अमलेश नागेश ने लिखा है, तो सोच सकते है, गाइस की जिस फिल्म में मुख्य किर्दा और राइटर भी, तो यह फिल्म कितना महत्वपून रहेगा, और दोस्तों इस फिल्म में इन सभी एक्टरों के अलावा और भी लोग दिखाई देंगे, जिसमें 36 गड में काफी चर्चित हस्ती वाइरल कॉमेडी स्टार, नितेश कॉमेडियन एवं, आर मास्टर और उनक पूरा ग्रुप टीम, इस फिल्म गुया में इन सभी लोग अलग-अलग किरदार निभाकर रोल प्ले करते दिखाई देंगे, तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इस फिल्म का ट्रेलर कब दिखाई देगा, दोस्तों इस फिल्म का ट्रेलर नवंबर महीना में देखने क और इस फिल्म को 8 डिसंबर 2023 को 36 गड़ की सभी तमाम नजदी की सिनेमा घरों में इस फिल्म गुईया को रिलीज कर दिया जाएगा तो दोस्तों इस फिल्म गुईया को देखने के लिए कितने लोग उत्सुख है नीचे कमेंट में अपना राय जरूर देना